सब्सक्राइब कीजिए Unique Engineering Tips चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hi guys, how are you? Welcome back to my YouTube channel Unique Engineering Tips.
Hi guys, how are you? It's me Navaid again. Welcome back to my YouTube channel Unique Engineering Tips. So इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं River Training Works के बारे में। So let's start the video. इसमें हमारे पास जो है टॉपिक है River Training Works. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि River Training Works होता क्या है। River training works means works which are provided for confining irregularities of rivers definite limit and for preventing outflanking of weir. तो River Training Works के अगर मैं आपको सिंपल एग्जांपल दे दूंगा, सपोज करो हमारे पास ये क्या है, किसी एरिया में जो है रिवर ऐसे प्लेन एरिया में चल रहा है। अब देखो हमारे पास River Training Works जो है मैक्सिमम हम क्या करते हैं प्लेन एरियाज में ही ये रिक्वायर्ड होते हैं। हिली एरियाज में River Training Works की जरूरत नहीं होती है, बहुत रेयर केसेस में आपको हिली एरियाज में River Training Works की जरूरत पड़ेगी। अब देखो ये हमारे पास जो है रिवर कुछ इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास एडजॉइनिंग एरियाज जो है, अब इस जो ये बैंक्स हैं इनको राइज किया जाता है ताकि जब ड्यूरिंग फ्लड जो है जो है एडजॉइनिंग एरियाज जो है वो सबमर्ज ना हो जाए, क्योंकि अगर वाटर जो है वो इस इधर से इस, इस साइड के लिए चला जाएगा या इसके इस साइड के लिए चला जाएगा तो एडजॉइनिंग एरियाज जो है उनमें प्रॉब्लम आ सकती है। तो इन वर्क्स को हम क्या कहते हैं River Training Works. भी होता है कि आप आपने देखा होगा रिवर जो है बिल्कुल कुछ इस जिगजैग डायरेक्शन में फ्लो करता है, तो इस जिगजैग को ओवरकम करने के लिए मतलब इरेगुलरिटीज को ओवरकम करना, गाइड बैंक्स प्रोवाइड करना, सब एडजॉइनिंग एरियाज को सबमर्जेंस से बचाना, तो इस टाइप के वर्क को हम क्या कहते हैं River Training Works. आगे हम इसको डिटेल में पढ़ते हैं कि होता क्या है। अब River Training Works का फंक्शन क्या है, हमें क्यों करना पड़ता है River Training Works? To prevent the adjoining land submergence. वही अब जो एडजॉइनिंग लैंड है उसको सबमर्जेंस से बचाने के लिए अगर हम River Training Works नहीं करेंगे तो ड्यूरिंग फ्लड जो है पानी इधर के लिए भी जा सकता है, इधर के लिए भी जा सकता है, तो it will create lots of problem for the adjoining areas. So that's why river training work is important. तो दूसरा है maintain minimum depth for navigation, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखो जितनी हमारे पास विड्थ जो है रिवर की कम होगी उतनी डेप्थ ऑफ वाटर जो है ज्यादा हो सकती है, जितनी विड्थ ज्यादा होगी डेप्थ ऑफ वाटर जो है वो कम हो सकती है। डेप्थ अगर वाटर की कम होगी तो उसको हम नेविगेशन पर्पज के लिए यूज नहीं कर सकते हैं। तो डेट्स वाई हम क्या करते हैं कि विड्थ जो है रिवर की उसको हम कम कर देते हैं, उससे क्या हो जाएगा डेप्थ ऑफ वाटर इंक्रीज हो जाएगी, तो उसको हम नेविगेशन पर्पज के लिए यूज कर सकते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि River Training Work हम क्यों करते हैं। टू प्रोवाइड ये provide safe passage for floods, ये भी इंपॉर्टेंट है। जब भी फ्लड्स वगैरह आएगा तो जो है वो जो है बिल्कुल रिवर के अलोंग ही इसी डायरेक्शन में फ्लो करेगा। अगर बैंक्स जो होंगे वो स्ट्रांग बनाए हुए होंगे, हमने एक एलिवेटेड होंगे, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगी जो फ्लड वगैरह आएगा वो इसी डायरेक्शन में चला जाएगा, एडजॉइनिंग एरियाज को कोई भी लॉस नहीं होगा। उसके बाद है to prevent outflanking of structures like bridges, weirs etcetera. Outflanking in the sense की पता है जब फ्लड वगैरह आएगा तो इनको जो है अपने साथ ही बहा के ले जाएगा। तो डेट आप सपोज करो यहाँ पे हमारे पास क्या है, कोई डैम वगैरह बना हुआ है। अब जो है डैम अगर ये जो है River Training Works नहीं किए होंगे तो पानी कभी इसके इस साइड से आ जाएगा, कभी इस साइड से आ जाएगा, तो मतलब जो है इसकी वजह से क्या हो सकता है कि ये, ये चीज़ें यहाँ से वीक हो सकती है। तो जब पानी जो है किसी एक फिक्स डायरेक्शन में ही आएगा इसको, तो यहाँ पे जो डैम होगा, वेयर होगा, बैरेज वगैरह होगा, तो उसको आउट फ्लैंकिंग से भी बचाता है River Training Works। नेक्स्ट हम River Training Works पढ़ने से पहले कुछ स्टेजेस ऑफ रिवर्स के बारे में डिस्कस करते हैं। तो स्टेजेस ऑफ रिवर्स हमारे पास जनरली चार टाइप की होती है, rocky stage, boulder stage, trough stage और delta stage. So one by one हम चारों को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट इसमें आ जाता है रॉकी स्टेज। रॉकी स्टेज का मतलब होता है कि आपको पता है कि रिवर्स जनरली कहाँ से ओरिजिनेट होते हैं, हिल्स वगैरह से होते हैं। तो वहां पे जो उनका बेड होता है वो किसका बना हुआ होता है, रॉक का बना हुआ होता है। तो that is known as rocky stage. Rivers generally originate from hills, so in this case bed slopes and velocities are high. तो इस केस में अब हिली के केस में ऑब्वियसली स्लोप जो होगा स्टीप होगा, इस केस में क्या होगा कि वेलोसिटीज वगैरह हाई होंगी। And are made up of, अब ये किसके बने हुए होते हैं, अब जो रॉकी स्टेज है वो किसकी बनी होती है, रॉक्स की बनी होती है। अब जो हिल्स में है मैक्सिमम उसकी फॉर्मेशन क्या होती है, बेड, जो रिवर बेड की फॉर्मेशन की होती है वो रॉक्स ही होती है। It's not suitable for diversion of headworks. तो इस केस में हम क्या कर सकते हैं, हेडवर्क्स वगैरह को डिजाइन नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो आप खुद देखो कि हमारे पास जो है इतना स्टीप एरिया होगा, रिवर जो है कुछ इस डायरेक्शन में इधर फ्लो करेगा, बिल्कुल इतना स्टीप होगा। तो इस केस में हम अगर हम डाइवर्जन हेडवर्क वगैरह बनाएंगे तो वो उसको अपने साथ जो है बहा के ले सकता है, अपने साथ ही ले जाएगा। तो इतना स्टीप स्लोप होने की वजह से यहाँ पे हम डाइवर्जन वर्क्स वगैरह प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। तो इसको हम कहते हैं रॉकी स्टेज। नेक्स्ट हमारे पास होता है बोल्डर स्टेज। बोल्डर स्टेज को हम सब माउंटेनियस स्टेज भी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि beds and banks of rivers are made up of boulders and gravels, कि जो भी बेड्स और बैंक्स हैं रिवर्स के वो किसके बने हुए होते हैं, बोल्डर्स और ग्रेवल्स के बने हुए होते हैं। इसमें क्या होता है कि रिवर विड्थ स्मॉल होती है and have well defined boundaries. और इसमें क्या होता है कि विड्थ ऑफ रिवर स्मॉल होती है और उसकी एक डेफिनेट मतलब एक फिक्स बाउंड्री होती है। Bed slope and velocities are less than rocky stage. अगर हम देखेंगे रॉकी स्टेज के कंपेरिजन में इसका बेड स्लोप भी कम होता है और वेलोसिटी ऑफ वाटर जो है वो भी कम होती है। इसमें क्या होता है कि लार्ज सबसाइल फ्लो होता है, मतलब ये अपने साथ जो है इस स्टेज में जो है फ्लो ऑफ सॉइल जो है काफी ज्यादा रहता है। इसमें इसमें क्या होता है कि मोर क्रॉस ड्रेनेज वर्क्स हमें इस केस में जरूरत होती है बोल्डर स्टेज में। अब क्रॉस ड्रेनेज वर्क्स हमने डिटेल में आगे पढ़ने हैं, वो नेक्स्ट यूनिट है उसमें हम इनको डिस्कस करेंगे। सो थर्ड स्टेज आती है हमारे पास रिवर की ट्रफ स्टेज। ट्रफ स्टेज को हम एलुवियल स्टेज भी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि रिवर पास होता है through alluvial plain. Alluvial plain आप सिंपल कह सकते हो कि हमारे पास क्या है कि अब देखो फर्स्ट रिवर ओरिजिनेट कहाँ से हुआ, रॉकी स्टेज से, ये हिल्स से, हिल्स को कहेंगे हम रॉकी स्टेज। फिर आगे नीचे आ गया रिवर हमारे पास, पास होते होते आगे हमारे पास सब माउंटेनियस स्टेज पे, मतलब बोल्डर स्टेज हम उसको कहेंगे। फिर आगे आगे हमारे पास रिवर प्लेन एरिया में, तो प्लेन एरिया को हम क्या कहते हैं, एलुवियल स्टेज भी कहते हैं। या इसको ट्रफ स्टेज को हो, प्लेन स्टेज को हो, एलुवियल स्टेज को हो, ये एक ही बात है तीनों में। अब इसमें क्या होता है कि river passes through alluvial plain created by itself. अब ये जो एलुवियल प्लेन है वो कौन क्रिएट करता है, ये रिवर खुद क्रिएट करता है। इसमें क्या होता है कि beds and banks are made up of alluvial sand and silt. इसमें जो है जो भी हमारे पास आप प्लेन एरियाज में देखोगे आप हमारे पास जो डिपोजिशन ऑफ सिल्ट सैंड वगैरह जो होता है मैक्सिमम होता है, क्योंकि उसमें अब देखो अगर स्लोप स्टीप होगा तो वो भी सिल्ट सैंड भी फ्लो करती जाएगी, लेकिन प्लेन एरियाज में जो है वो सेडिमेंट हो जाती है at the bottom of the river. तो इसमें जो सैंड्स वगैरह सिल्ट वगैरह का डिपोजिटेशन जो है मैक्सिमम होता है किस स्टेज में, ट्रॉफ स्टेज में। इसमें क्या होता है कि लेस क्रॉस ड्रेनेज वर्क जो है इसमें रिक्वायर्ड होता है। ये इंपॉर्टेंट है दोनों एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। ये फर्स्ट केस में हमने क्या पढ़ा था, it's not suitable for diversion of head works. इसमें हम क्रॉस ड्रेनेज वर्क्स हम बना ही नहीं सकते हैं क्योंकि इतना स्टीप स्लोप होता है कि वहां पे पॉसिबल ही नहीं क्रॉस ड्रेनेज वर्क्स बनाना। यहाँ पे अगर हम बनाएंगे लेकिन यहाँ पे ज्यादा क्रॉस ड्रेनेज वर्क्स की जरूरत होती है। इस केस में हम देखेंगे less cross drainage works are required. तो ये तीनों में कंपेरिजन है। नेक्स्ट इसमें आ जाता है डेल्टा स्टेज। अब देखो स्ट्रीम्स, स्ट्रीम्स मिलकर क्या बनाती है, रिवर्स बनाती है, और रिवर्स जब मिलते हैं तो क्या बनते हैं, सीज, सीज मिलते हैं तो क्या बनते हैं, ओशन। तो जिस पॉइंट पे रिवर जो है सीज या ओशन को ज्वाइन करता है तो that point is known as delta stage, उसको हम डेल्टा स्टेज कहते हैं। River approaches towards ocean, seas etcetera, that is known as delta stage. इसमें क्या होता है कि it's not suitable for cross drainage works. अब वहां पे विड्थ जो रिवर की होती है काफी ज्यादा हाई जो होती है, तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं, क्रॉस ड्रेनेज वर्क्स प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। विड्थ आर सो हाई, इस केस में विड्थ जो है काफी ज्यादा हाई होती है। तो, तो ये हमारे पास चार स्टेजेस थी रिवर की जिनको हमने अभी डिस्कस किया। आई थिंक आपको यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो गया। सो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे इसमें रिवर पैटर्न्स के बारे में। रिवर पैटर्न हमारे पास दो टाइप के होते हैं, नॉर्मल पैटर्न और मैंडियर पैटर्न। तो नॉर्मल पैटर्न में क्या होता है कि इक्विलिब्रियम स्टेज ऑफ रिवर होती है having just sufficient slope to carry the silt load. हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो है इसमें स्लोप जो है इतना होता है कि वो सिल्ट को आराम से कैरी कर सके। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जाता है मैंडियर पैटर्न। मैंडियर पैटर्न का मतलब होता है कि it flows in the form of S. इसमें क्या होता है कि रिवर जो है कुछ इस शेप में फ्लो करता है, जिगजैग डायरेक्शन में फ्लो करता है, तो that is known as meander pattern. तो इसमें क्या होता है कि the flow in one case is clockwise and in other cases it may be anti clockwise. तो इसमें फ्लो जो है क्लॉकवाइज भी हो सकता है, दूसरे केस में एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है। It's wide and change its courses from time to time. अब इसकी विड्थ जो होती है काफी ज्यादा होती है और इसका कोर्स जो है वो टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। तो ये नेक्स्ट हमारे पास जाता है मैंडियर पैटर्न। नेक्स्ट हम इसमें डिस्कस करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ एलुवियल रिवर्स। ये टर्म्स आपने जरूर सुनी होंगी, एग्रेडिंग रिवर्स, डिग्रेडिंग रिवर्स और मैंडरिंग रिवर्स। अब हम इनको डिस्कस करते हैं यहाँ पे कि ये होते क्या है। एग्रेडिंग रिवर्स में क्या होता है कि increase in land elevation due to deposition of silt, sand and clay. इसमें क्या होता है कि सिल्ट, सैंड और क्ले की डिपॉजिटेशन की वजह से लैंड में एलिवेशन हो जाता है, मतलब जो रिवर्स बैंक से वो एलिवेट हो जाते हैं, high. It occurs in that areas where sediment is greater than transportation. इसमें क्या होता है कि देखो अब हमारे पास ये क्या है, ये सपोज करो आप रिवर जो है कुछ ऐसे फ्लो कर रहा है, इसमें मतलब रेट ऑफ सेडिमेंटेशन ज्यादा होगा as compare to rate of transportation. क्यों? क्योंकि फ्लो जो होगा मतलब वेलोसिटी हम कह सकते हैं एक टाइप की इसमें लो होगी, तभी तो सेडिमेंटेशन रेट ज्यादा होगा ना as compare to transportation rate. उसके बाद है डिग्रेडिंग रिवर, रेसिप्रोकल, जिसमें डिक्रीज इन लैंड एलिवेशन होगा due to erosion cause by flowing water. अब इसमें क्या होगा कि हमारे पास क्या होगा कि ये देखो हमारे पास ये रिवर है, इसमें फ्लो ऑफ वाटर काफी ज्यादा हाई होगा, तो ये जो साइड है जो बैंक्स वगैरह हैं इसके, इसमें इरोजन काज होगा due to high high flow of water. तो इसमें क्या होगा कि डिक्रीज डिक्रीज होगा लैंड एलिवेशन में, तो that is known as degrading river.
तो नेक्स्ट हमारे पास जाता है मेंडरिंग रिवर। मेंडरिंग रिवर अभी हमने पीछे डिस्कस किया, इट, ये इसमें क्या होता है कि रिवर जो है रिवर्स कर्व्स, या आप कह सकते हो कि जिगजैग में रिवर फ्लो करता है, तो that is known as meandering river. उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जाता है types of river training works, जो मेन टॉपिक था हमारा कि River Training Works होते क्या है और क्या कौन कौन टाइप्स के हम River Training Works प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें जनरली हम देखेंगे छह टाइप के River Training Works हम करते हैं। फर्स्ट इसमें आ जाता है हमारे पास एम्बैंकमेंट्स और लीव्स, जिनको हम कहते हैं, गाइड बैंक्स हो गया, ग्रोइनेस और सपर्स, कट ऑफ्स हो गया, रिवर बैंक रिवीटमेंट, और लास्ट हमारे पास जाता है बीच आइलैंड। अब वन बाय वन हम सबको डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जाता है एम्बैंकमेंट और लीव। क्या होता है कि constructed to prevent the adjoining areas from submergence. इसमें हमारे पास क्या होता है कि अब देखो हमारे पास ये कोई रिवर जो है ऐसे फ्लो कर रहा है ये, अब ये क्या हो गया, ये हो गया हमारे पास बैंक्स ऑफ रिवर। तो इन बैंक को एलिवेट किया जाता है, रेज किया जाता है ताकि जो एडजाइनिंग एरियाज में फ्लडिंग वाटर जो है, फ्लड वाटर ना जाए, तो इनको रेज किया, इसको कहते हैं, इस टाइप के वर्क को क्या कहते हैं हम, एम्बैंकमेंट और लीव्स। तो ये भी एक टाइप का River Training Work है। सो इनमें बैंक्स, बैंक्स को हम डाइक्स भी कहते हैं, और constructed up to twelve metre, twelve metre height में बैंक्स को कंस्ट्रक्ट किया जाता है to prevent the adjoining areas from submergence. तो इनको हम कहते हैं एम्बैंकमेंट्स आर लीव्स। अब इसके जनरली, इसकी जनरली दो टाइप्स है, मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स और रिटायरिंग एम्बैंकमेंट्स। तो फर्स्ट इसमें आ जाता है marginal embankments, constructed close to river banks, they are designed as low height earthen dams. इनको क्या किया जाता है कि हमारे पास जो रिवर बैंक्स हैं, अब देखो ये हमारे पास अभी रिवर है, इसके बिल्कुल क्लोज ही इनको कंस्ट्रक्ट किया जाता है, बिल्कुल close along the both side of the rivers. तो इनको क्या कहते हैं, मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स। इनको जो डिजाइन किया जाता है as a low height earthen dam को, जैसे कि हम लो हाइट अर्थन डैम को डिजाइन करते हैं वैसे ही इनको डिजाइन किया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास रिटायरिंग एम्बैंकमेंट्स। रिटायरिंग एम्बैंकमेंट्स क्या किया जाता है, constructed at a distance of river banks. इनको जो है एट अ सर्टन डिस्टेंस पे कंस्ट्रक्ट किया जाता है। अगर हमारे पास रिवर बैंक यहाँ पे है, थोड़ा इससे दूर लेके इनको कंस्ट्रक्ट किया जाता है। इससे क्या हो जाता है कि हमारे पास रिवर में जो है डिस्चार्ज, मतलब जो फ्लड है उसको कैरी करने की कैपेसिटी जो है इंक्रीज हो जाती है। तो इन टाइप के बैंक्स को हम क्या कहते हैं, retiring embankments. Lots of space to carry the flood easily, वही अब स्पेस यहाँ से ऑब्वियसली इंक्रीज हो जाएगी। Its water can be use to give water to inundation canals. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें कि इसके पानी को हम यूज कर सकते हैं कि जो हमारे पास इन्यूंडेशन कैनाल्स हम किनको कहते हैं, हमने पीछे कैनाल्स वाले यूनिट में डिस्कस कर लिया है कि जिनमें, जिनको हम नॉन पेरिनियल कैनाल भी कहते हैं, मतलब जिनमें जो है सिर्फ ड्यूरिंग मानसून सीजन ही पानी होता है, बाकी, बाकी सीजन में, बाकी मंथ्स में उनमें पानी नहीं होता है। इसमें क्या होता है कि less vulnerable to flood menace and have larger life. अब इसमें क्या होता है कि ये देखो, less vulnerable to flood menace का मतलब क्या होता है कि अब जब फ्लड आएगा, ये जो बैंक्स वगैरह जो है, अब देखो ये फ्लड को जो है काफी स्पेस मिलेगी यहाँ से फ्लो करने के लिए, तो इससे बैंक्स हैं, रिवर बैंक्स हैं, इनमें क्या होगा कि इनमें इरोजन वगैरह के चांसेस डिक्रीज हो जाएंगे, क्योंकि जितनी ज़्यादा विड्थ होगी उसको फ्लो करने के लिए पानी को ज़्यादा स्पेस मिलेगी, तो इसमें जो है इरोजन वगैरह के चांसेस जो है कम हो जाएंगे एज कंपेयर टू अगर हम देखेंगे मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स के। तो यहाँ पे दूसरा ये पॉइंट है कि इनका लाइफ स्पैन जो है ज़्यादा होता है as compare to marginal embankments, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका। कंस्ट्रक्शन कास्ट भी इनकी ज़्यादा होती है और they provides more protection to the less areas. Construction cost तो इनकी ज़्यादा होती है, लेकिन उससे क्या होता है कि इनका लाइफ स्पैन भी ज़्यादा होता है as compare to marginal embankments, और ये जो है ज़्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं एज कंपेयर टू अगर हम देखेंगे मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स। तो ये था हमारे पास फर्स्ट जो हम River Training Works में कंस्ट्रक्ट करते हैं। फर्स्ट हमारे पास जाता है एम्बैंकमेंट्स और लीव्स। सो नेक्स्ट इसमें जाता है हमारे पास गाइड बैंक्स। गाइड बैंक्स ये इसके नाम से ही पता चल जाता है। Guide banks are constructed for confining and guiding the flow of river in a reasonable waterway. तो गाइड बैंक्स का मतलब क्या होता है कि जो रिवर को गाइड करता है। अब देखो, अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, हमारे पास जो मैंडरिंग रिवर था जो कुछ इस डायरेक्शन में जिगजैग में फ्लो करता है, तो ये क्या करते हैं कि हम मतलब इन गाइड बैंक्स को हम इसलिए प्रोवाइड करते हैं कि रिवर को एक डेफिनेट और स्ट्रेट डायरेक्शन में फ्लो करवाने की कोशिश की जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं, गाइड बैंक्स कहते हैं। इनको फर्स्टली इनको किसने डिजाइन किया था, बेल ने, तो that's why they are also known as Bell's bunds भी इनको हम कहते हैं। तो ये important examination point of view से। हमारे पास जनरली तीन टाइप्स के होते हैं, divergent guide banks, convergent guide banks और पैरेलल गाइड बैंक्स। अब डाइवर्जेंट गाइड बैंक्स क्या होता है कि जिसमें क्या किया जाता है कि रिवर की विड्थ को इंक्रीज किया जाता है। अब देखो हमारे पास जो है यहाँ पे, यहाँ से कुछ रिवर ऐसे आ रहा था, इसको यहाँ से डाइवर्ज कर दिया, ये विड्थ को कर दिया, इनको हम कहते हैं डाइवर्जेंट। यहाँ पे जो हम बैंक्स प्रोवाइड करेंगे that are known as divergent guide banks. इनका डिसएडवांटेज ये है कि इनमें फॉर्मेशन ऑफ शॉल होता है। फॉर्मेशन ऑफ शॉल का मतलब क्या होता है कि अब देखो जब हमारे पास ये रिवर है, यहाँ से पहले इसकी विड्थ कम थी तो वाटर जो है पूरी विड्थ में फ्लो कर रहा था, लेकिन जब विड्थ इसकी इंक्रीज हो जाएगी यहाँ पे क्या हो जाएगी, पानी कुछ इस साइड चला जाएगा, कुछ इस साइड चला जाएगा, बीच में जो है ये जगह खाली रह जाएगी, ये ड्राई रहेगी। पानी कुछ इसके इस साइड से फ्लो करेगा, पानी कुछ इसके इस साइड से फ्लो करेगा, तो that is known as shoal. अब दूसरा हमारे पास आ जाता है कन्वर्जेंट गाइड बैंक्स। इसमें क्या किया जाता है कि रिवर की विड्थ को कन्वर्ज किया जाता है, कम किया जाता है। इसका डिसएडवांटेज ये है कि they have excessive attack on headwork. अब ये देखो रिवर पहले कुछ इस डायरेक्शन में आ रहा था, यहाँ पे हमने इसको कन्वर्ज कर दिया, तो ऑब्वियसली जब विड्थ कन्वर्ज हो जाएगी तो इसके जो बैंक्स हैं यहाँ पे अटैक ऑफ वाटर जो है ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ पे जो है इरोजन वगैरह के जो है इंक्रीज हो जाते हैं। तो इसमें क्या हो जाता है, इसमें भी फॉर्मेशन ऑफ शॉल होता है, लेकिन कहाँ होता है, अलॉन्ग द बैंक्स होता है, और इनको जो है रेयरली यूज किया जाता है इन नाउ डेज। वैसे अगर हम देखेंगे डाइवर्जेंट गाइड बैंक्स को भी रेयरली यूज किया जाता है इन नाउ डेज, तो सेम जो है इनको भी हम उतना यूज नहीं करते हैं आजकल के टाइम में। तो तीसरा आ जाता है हमारे पास पैरेलल गाइड बैंक्स। अब ये mostly they are used in nowadays. Smooth entry of water होती है which prevent the bank from erosion. इसमें क्या होता है कि अब देखो रिवर जो है बिल्कुल मतलब कुछ ये इस टाइप के होते हैं पैरेलल गाइड बैंक्स, जितनी विड्थ ऑफ रिवर इधर होगी उतनी इधर होगी, तो इसमें जो एंट्री ऑफ वाटर जो है वो स्मूथ होती है, उससे क्या हो जाता है कि बैंक्स में उतना इरोजन काज नहीं होता है as compare to this and this condition.
इसमें क्या होता है कि स्टोन पिचिंग की जाती है अलॉन्ग द बैंक्स, बैंक्स को ओरिजिन वगैरह से बचाने के लिए। इनका साइड स्लोप जो है वो कहाँ से लेकर कहाँ तक वैरी करता है, टू एच टू वन से लेकर थ्री एच टू वन तक। और फ्री बोर्ड इसमें कहाँ से लेकर कहाँ तक वैरी करता है, वन पॉइंट टू फाइव से लेकर वन पॉइंट सेवन फाइव मीटर। तो सबसे बेस्ट अगर हम देखेंगे हमारे पास है पैरेलल गाइड बैंक्स, क्योंकि इसमें ये जो है ये इन दोनों के डिसएडवांटेजेस को ओवरकम करके इन गाइड बैंक्स को प्रेफर किया गया है। तो नेक्स्ट हमारे पास जाता है तीसरा जो रिवर, अ, ट्रेनिंग वर्क्स में जाता है हमारे पास ग्रूनेस और सपर्स हम जिनको कहते हैं। तो ये क्या होता है कि जो भी हम ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करते हैं रिवर बैंक्स को बचाने के लिए, आर कार आर कार ग्रूनेस और सपर्स। अब देखो हमारे पास जो है ये हमारे पास जो है रिवर कुछ इस डायरेक्शन में आ रहा है। अब इसकी ट्रांसवर्स डायरेक्शन क्या हो गया, यहाँ पे कोई मैंने स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट कर दिया। अब यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट कर दिया था, वो किस लिए किया कि ये वाला एरिया जो था, मतलब ये वाला बैंक जो हम कह सकते हैं रिवर का, ये लूज है as compare to this. Suppose करो इस साइड जो है लूज एरिया और इस साइड जो हमारे पास रॉक्स वगैरह है, ये पूरा रॉक वाला है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, पानी को डाइवर्ट कर देंगे इस साइड के लिए, यहाँ पे एक ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करके। तो इससे क्या होगा कि पानी जो है इस, इसके साथ जो है स्ट्राइक करेगा। अब रॉक्स को तो उतना इंपैक्ट नहीं ना पड़ेगा पानी का एज कंपेयर टू अगर हम देखेंगे पानी अगर इस साइड के लिए इस पे यहाँ पे स्ट्राइक करता तो यहाँ पे ये ओरिजिन काज कर सकता था। तो डेट स्ट्रक्चर जो हमने यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया that is known as spurs और groiness. They are constructed either perpendicular और इंक्लाइंड टू द बैंक। अब इनको हम आइदर परपेंडिकुलरली भी कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं या फिर जो है इंक्लाइंड भी। अब देखो ये हमारे पास रिवर आ रहा है, यहाँ पे मैंने जो है ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट कर दिया, बिल्कुल यहाँ पे परपेंडिकुलरली इसको कंस्ट्रक्ट किया। यहाँ तो हम इसको इंक्लाइंड भी कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। अब ये किसी भी डायरेक्शन में इसको कंस्ट्रक्ट कर सकता हूँ, ये डिपेंड करता है सिचुएशन की, किस सिचुएशन किस डायरेक्शन के लिए हम पानी को डाइवर्ट करना चाहते हैं। तो अब सिंपल अगर मैं आपको इनका, उम, फंक्शन बताऊं, ये सिंपल है पानी के डायरेक्शन को डाइवर्ट करने के लिए कि जिस बैंक को हमने, अ, बचाना है ओरिजिन वगैरह से, उसको वहां से हम पानी को डाइवर्ट करते हैं, तो that is known as spurs और ग्रूनेस। इनकी जो स्पेसिंग होती है वो कहाँ, स्पेसिंग जो होती है कन्वेक्स बैंक्स के लिए क्या होती है, ज्यादा होती है, और vice versa in the sense की कनकेव बैंक्स के लिए इनकी स्पेसिंग कम होती है। स्पेसिंग का मतलब है कि, अ, ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर हमने यहाँ कंस्ट्रक्ट किया, एक हमने यहाँ कंस्ट्रक्ट किया, एक हमने यहाँ कंस्ट्रक्ट किया, अब इनके बीच की जो हम कुछ ना कुछ स्पेसिंग तो होगी ना। अब हमारे पास जो है अगर एरिया जो है कन्वेक्स वाला पोर्शन है, कन्वेक्स इन द सेंस की सपोज करो रिवर है हमारे पास कुछ इस शेप में है, इस शेप में जा रहा है। अभी देखो ये हमारे पास क्या है, ये कन्वेक्स है और ये हमारे पास क्या है, कनकेव बैंक है। ये हो गया कनकेव बैंक और ये हो गया हमारे पास कन्वेक्स बैंक। तो कन्वेक्स बैंक के केस में इनकी स्पेसिंग, एक मैं यहाँ पे बनाऊंगा, एक मैं यहाँ पे बनाऊंगा, इनकी स्पेसिंग ज्यादा होती है। और कनकेव बैंक के केस में इनकी स्पेसिंग क्या होती है, जो भी मतलब ये यहाँ पे ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर्स बनाऊंगा उनकी कम होती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद अगर हम इसमें देखेंगे जो स्पेसिंग होगी कन्वेक्स बैंक्स के लिए वो कितनी होगी, टू से लेकर two point five into L. L मतलब जितनी हम लेंथ रखेंगे इनकी। अब यहाँ पे सपोज करो यहाँ पे मैंने एक ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट किया, लेंथ रखी मैंने लेट इट बी फोर मीटर रखी, तो जो है यहाँ पे लेंथ कितनी आएगी इसकी फोर मीटर। तो टू पॉइंट टू से लेकर two point five into L करके कन्वेक्स बैंक के लिए इनकी स्पेसिंग अगर हमने स्पेसिंग निकालनी होगी, और स्पेसिंग जो होगी equal to its length for concave banks, और कनकेव बैंक्स के लिए हम स्पेसिंग उतनी ही रखेंगे जितनी इसकी लेंथ होगी। और सपोज करो यहाँ पे मैंने जो है एक गाइड ये जो है ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट किया टू मीटर का रखा, तो जितनी लेंथ है उतनी मैं इनकी बीच की स्पेसिंग भी रखूंगा, इसके बीच की स्पेसिंग टू मीटर, इसके बीच की स्पेसिंग टू मीटर। तो ये इसका कहने का मतलब था। तो I hope कि आपको यहाँ तक ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट इसमें आ जाता है इट हैज टू टाइप्स। अब इसकी भी फर्दर टू टाइप्स है, परमिएबल ग्रून्स एंड इम्परमिएबल ग्रून्स। अब ये इनके नाम से ही पता चल जाता है कि as the name suggest, permeable का मतलब होता है कि विच अलो, जो रिस्ट्रिक्टेड फ्लो ऑफ वाटर, मतलब जिस पानी को ये रिस्ट्रिक्ट कर रहा है वो अपने अंदर से इसको अलो करेगा कि उसके अंदर से पास हो जाए, allow restricted flow to pass through them that are known as permeable groynes. Temporary, ये टेम्परेरी स्ट्रक्चर्स होते हैं और इन ये डैमेज वगैरह भी हो सकते हैं। डैमेज क्यों हो सकते हैं? क्योंकि जब पानी कंटिन्यूसली इनके बीच में से पास होता जाएगा तो एक टाइम ऐसा आएगा कि इनकी जो स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी है वो खत्म हो जाएगी। तो इनको हम क्या करते हैं, ऐसी जगहों पे यूज करते हैं जहां पे हमारे पास क्या होगा, वेलोसिटी जो होगी वाटर की वो लेस होगी, क्योंकि अगर हाई वेलोसिटी होगी तो वो उसको रेजिस्ट नहीं कर सकेंगे। इम्परमेबल ग्रुएंस का मतलब क्या होता है, they are of permanent nature, ये परमानेंटली जो है बने हुए होते हैं, ये टेम्परेरी स्ट्रक्चर होते हैं, ये परमानेंट होते हैं। And may be rock fill embankments या अर्थन एम्बैंकमेंट्स के बने हुए होते हैं। मतलब अब स्ट्रक्चर परमानेंट है तो ऑब्वियसली उनके लिए मटेरियल जो हम यूज करेंगे वो भी हाई क्वालिटी का मटेरियल ही यूज करेंगे। तो नेक्स्ट इसमें जाता है हमारे पास river bank revetment. River bank revetment का मतलब होता है कि जो बैंक्स हमारे पास रिवर्स के, उनको स्टोन पिचिंग की जाती है along the river bank to protect them from erosion. It may be extended to the entire length of the bank, it depends on the condition. अब हमारे पास देखो, ये हमारे पास रिवर बैंक है, ये बैंक है, इनको इरोजन से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, स्टोन पिचिंग करते हैं यहां से। तो that stone pitching is known as river bank revetment. अब ये डिपेंड करता है कि इसको हम पूरी अलोंग जितनी लेंथ है रिवर की वहां तक कर सकते हैं या सिचुएशन पे डिपेंड करता है। अब जहां जहां हमारे पास लूज एरिया होगा वहां पे हमें स्टोन पिचिंग करनी है। अब सपोज करो ये एरिया जो है ऑलरेडी रॉक्स वगैरह का बना हुआ है, तो यहाँ पे स्टोन पिचिंग की जरूरत ही नहीं है, तो लूज एरियाज में ही इस चीज को हम करते हैं बैंक्स को इरोजन से बचाने के लिए। तो that is known as river bank revetment. It should be at least one metre higher than FSL, मतलब जो हम स्टोन पिचिंग करेंगे वो कम से कम एफएसएल के वन मीटर हायर लेवल पे भी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जब हमारे पास क्या होगा कि हाईएस्ट फ्लड लेवल से भी एफएसएल से भी हमारे पास लेवल ऑफ वाटर इंक्रीज हो जाएगा, तो टॉप एरिया में भी इरोजन काज ना हो, तो इसकी हाइट जो है वन मीटर से ऊपर होनी चाहिए एफएसएल से। और ट्वेंटी फाइव परसेंट हमने कर्व्ड पे ज्यादा करनी है, क्योंकि इरोजन जो है सबसे ज्यादा अगर हम देखते हैं वो कर्व्ड पे जो है, कर्व्ड पोर्शन पे या बेंड्स वगैरह पे हम देखेंगे इंपैक्ट ऑफ वाटर जो होता है वो ज्यादा होता है। तो that's why it should be twenty five percent more at curved या बैंड्स वगैरह पे हम कह सकते हैं। सो नेक्स्ट इसमें जाता है हमारे पास पिच्ड आइलैंड, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है कि it's a recent invention है river river training works. It's very effective as compare to above ones. अगर हम देखेंगे हमारे पास ऊपर जो हमने पढ़े, जैसे हमने पढ़ा एम्बैंकमेंट पढ़ा, गाइड बैंक्स पढ़ा, ग्यूनेस वगैरह पढ़ा, पढ़ा रिवर बैंक रिवेटमेंट, इन सब में से अगर देखेंगे सबसे ज्यादा इफेक्टिव जो है वो कौन है, pitched island. It's a recent invention. इसमें क्या किया जाता है, एक आर्टिफिशियल स्ट्रक्चर आप कह सकते हो, एक आर्टिफिशियल आइलैंड जो है रिवर के सेंटर में कंस्ट्रक्ट की जाती है in the river bed and protected by stone pitching. और उस स्ट्रक्चर को किससे प्रोटेक्ट किया जाता है, स्टोन पिचिंग से प्रोटेक्ट किया जाता है। It's very effective in the vicinity. Vicinity किस एरियाज में कहते हैं, जहां हमारे पास ब्रिजेस वगैरह होंगे, पायर्स वगैरह। आप देखो जो हमारे पास ब्रिज है, ब्रिज का पायर कहाँ होगा, रिवर में होगा ना, तो उसमें भी क्या हो सकता है कि वाटर हाई होगी तो वो भी प्रॉब्लम जो है या लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स काज कर सकता है उसके लिए। वियर वगैरह, मतलब जो भी हमारे पास जो स्ट्रक्चर्स हैं उन एरियाज में इन पिच्ड आइलैंड का बनाना काफी ज्यादा मस्ट हो गया है। अब पिच्ड आइलैंड के अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, लेट इट बी हमारे पास क्या है, रिवर जो है कुछ इस डायरेक्शन में फ्लो करता है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेंटर में एक ऐसा स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करेंगे जो क्या करेगा कि मतलब जो जिसका लेवल जो होगा, जो हमारे पास ये रिवर बेड होगा उस इसका लेवल जो है उससे कम होगा, ताकि सारा पानी जो है बिल्कुल इस डायरेक्शन में आ जाएगा। अब देखो सपोज करो यहाँ पे कोई ऐसा एरिया है जिसको हम ओरिजिन से बचाना चाहते हैं, इस एरिया को अगर हम इसका लेवल डाउन रखेंगे ऑब्वियसली जो है सारा पानी जो है यहाँ के लिए आ जाएगा। तो इसको बचा मतलब इस चीज को बचाने के लिए, ओरिजिन वगैरह से बचाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसकी भी स्टोन पिचिंग करनी पड़ती है। तो that structure is known as pitched island. It's a recent invention in the river training works, हमने पहले डिस्कस कर लिया। It's important from examination point of view. और इसको हम जनरली विकिनिटी एरियाज में, विकिनिटी लोकेशन में इसका इसको हम कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो नेक्स्ट एंड लास्ट जो इसमें आता है हमारे पास है कटअप्स। कटअप्स का मतलब होता है कि shorter channels और cuts are form to shorten the length of river, specially in case of meandering river. अब देखो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया, हमारे पास जो मेंडरिंग रिवर है वो कुछ इस जिग जैग डायरेक्शन में फ्लो करता है। अब देखो जिग जैग डायरेक्शन में इसकी लेंथ जो है ऑब्वियसली ज्यादा है। अब देखो ये बैंड जो यहाँ पे बन रहा है, इस बैंड को अगर हम कट करके डायरेक्ट रिवर को यहाँ के लिए इसको यहाँ से यहाँ कर दें, इंटेंशनल कट बना, मतलब एक कट वगैरह बना के जो रिवर का ये पाथ था इसको डाइवर्ट करके हम इस पाथ में ले आएंगे, ऑब्वियसली इसकी लेंथ जो है रिड्यूस हो जाएगी। अब ये जो बैंड था इधर, इसको रिड्यूस करके इधर, तो डेट ये जो हम कट्स बनाते हैं रिवर की लेंथ को रिड्यूस करने के लिए, तो that cuts are known as cut ups. अब ये जनरली किसमें हम करते हैं, मैंडरिंग रिवर, क्योंकि मैंडरिंग रिवर ही है जो है वो जिगजैग डायरेक्शन में फ्लो करता है। ये इंपॉर्टेंट है इसमें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। To make it full fledged cut up it may take six month, years और टेन ईयर्स। अब इसको फुल, अब ये जो है हमने कट बनाया, इसको फुल फ्लेज कट बनने के लिए इसको कम से कम छह महीने भी लग सकते हैं, एक साल भी लग सकते हैं और दस साल भी लग सकते हैं। ये सिचुएशन पे डिपेंड करता है, एरिया पे डिपेंड करता है। It may be natural और आर्टिफिशियल। अब ये जो कट कट अप्स है ये नेचुरल भी, नेचुरली भी बन सकता है या फिर आर्टिफिशियली भी हम इसको बना सकते हैं। अब इसको, इसमें क्या होता है कि sharp bends are not suitable. अब देखो शार्प बेंड्स किस लिए सूटेबल नहीं है। अब ये हम कट्स वगैरह हम क्यों बनाते हैं, ये क्यों जरूरत है हमें, क्योंकि नेविगेशन के लिए लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स काज कर सकते हैं, फ्लड कंट्रोल के लिए लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम काज कर सकते हैं और प्रोटेक्शन ऑफ रिवर बैंक्स के लिए भी लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स काज कर सकते हैं। जैसे हमने पीछे ही पढ़ा जो हमारे पास पैरेलल गाइड बैंक्स थे उनमें ओरिजिन ऑफ बैंक्स वगैरह जो है बहुत कम होता है एज कंपेयर अगर हम देखेंगे कन्वर्जेंट गाइड बैंक्स था, डाइवर्जेंट गाइड बैंक्स था, तो उनमें ओरिजन बहुत कम काज होता है। तो ये था हमारे पास कुछ brief introduction about river training works. I hope कि आपको मैंने सारी चीज़ें इसके रिलेटेड, इस टॉपिक के रिलेटेड क्लियर कर दी होंगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं। सो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मेरी वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। So thank you so much and keep supporting me.
Thanks for watching Unique Engineering Tips. अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। और प्रीवियस वीडियोस जितनी मैंने अपलोड की है उनकी जो पीडीएफ्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं, तो आप वहां से उनको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.